हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है कि आपके पास टाइम बहुत ही कम है। आपका जो बैकलॉग एग्ज़ाम है, अगर मैं 6th semester की बात करूँगा, 6th semester का एग्ज़ाम जो है वो 4 मई से स्टार्ट होने वाला है और इसी तरीके से जो बाकी है 4th semester का जो है वो है 2nd मई से, इसी तरीके से 3rd का भी है, इसी तरीके से 2nd का भी है, 1st का भी है, ठीक। तो लगातार आपके पेपर्स आ रहे हैं, तो इसकी वजह से जो है स्टूडेंट्स डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, पढ़ाई कुछ नहीं कर रहे हैं। तो आपको पता है कि सिर्फ और सिर्फ 5th semester की अभी डेट शीट नहीं आ गई, बाकी हर किसी स्टूडेंट की डेट शीट जो है वो रिलीज़ हो गई है, as well as admit card भी आ गया है। अब मैं आप इस वीडियो में समझाने की कोशिश करूंगा कि आपको पढ़ना कैसे है और इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कैसे करना है। आज की इस छोटी सी वीडियो में आपको ये मैं थोड़ा सा बता दूंगा पास कैसे करना है, ठीक। आ, लेकिन उससे पहले अगर आप नए हो तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन ज़रूर ऑन करना, और अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन है नीचे आप कमेंट करके बता सकते हो भाई को, ठीक। चलो जी, आज का जो इम्पोर्टेंट वीडियो है वो हम स्टार्ट करते हैं। देखो स्टूडेंट, सबसे पहले जब भी हम किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं तो सबसे पहले सिलेबस आपके साथ होना चाहिए। अगर आप नोट पे पढ़ रहे हो या फिर आप जो है वो किताबें पढ़ रहे हो, यानी कि आपने नोट नहीं लाया, किताबें पढ़ रहे हो, फिर भी आपके पास सिलेबस होना चाहिए। अगर मैं बात करूंगा सिलेबस की, सिलेबस सेम है, आपको वही सिलेबस है जो आपने पहले से ही पढ़ा है। सिलेबस में कोई यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं हो सकती, सिलेबस वही है। अलबत्ता सब्जेक्टिव है या डिस्क्रिप्टिव, जो आपका पता आपको पता है कि ऑब्जेक्टिव पहले होता था किसी बैच को, तो आपको ऑब्जेक्टिव नहीं है, आपको डिस्क्रिप्टिव एग्जाम है हर किसी स्टूडेंट का। ये है पहला पॉइंट। अब रहा सवाल कि जब आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करोगे उसके लिए आपको हर किसी जो एग्ज़ाम का बुक होता है, अगर मैं बुक की बात करूंगा या नोट की बात करूंगा, तो हर किसी बुक में, नोट में आपको एक बुक में कम से कम 4 चैप्टर्स देखने को मिलेंगे, ठीक। लेकिन उसमें 60 मार्क्स के जो है मार्क्स होते हैं। अगर मैं दो जिसके दो चैप्टर्स होते हैं, इंग्लिश की बात करूंगा, सिकल की बात करूंगा या बाकी सब्जेक्ट्स, उसमें जो होता है उसमें 30 मार्क्स का पेपर आता है, ठीक। 24 पास है, यहाँ पर 12 पास है। अब आपको जो है टाइम ज़्यादा नहीं है, आपको हाई मार्क्स लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने अभी कुछ नहीं पढ़ा है, सबसे पहले आप पहले दो जो दो दो यूनिट्स हैं, यानी कि पहले जो दो यूनिट्स हैं उनको फोकस कीजिए, यानी कि उनमें से आपको सबसे पहले प्रीवियस पेपर देखना पड़ेगा, उसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या है, क्या पूछा जाता है, कैसे पूछा जाता है। देखो हर किसी यूनिट में 4 से 5 क्वेश्चंस होते हैं। जब आपको एग्जाम में पूछा जाएगा तो इंटरनल चॉइस उसमें मिल जाएगी, एक ही चैप्टर में 2 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अगर आप 5 याद नहीं करोगे, कम से कम 3 याद करोगे, वो भी अच्छे से याद करोगे, तो अगर एक आपको नहीं आता दूसरा 100% आ जाएगा, क्योंकि आपने जो है चॉइस जो है इसमें चॉइस आपको मिलेगी। लेकिन जो शॉर्ट आंसर होते हैं उसमें चॉइस नहीं मिलेगी। उसके बाद जो very long answer type question होते हैं उसमें भी हर किसी चैप्टर का एक एक क्वेश्चन होता है, पहले में एक, दूसरे, तीसरे, चौथे में एक, और आपको चारों में से सिर्फ और सिर्फ दो करने हैं, जो कि मैंने आपको बताया है। आपको करना क्या है, आपको वही चैप्टर्स पढ़ने पड़ेंगे जो कि इंपॉर्टेंट है। पहले आप दो यूनिट्स पढ़ो, आराम से पढ़ो, और वो दो यूनिट्स आपको उसमें से अगर सिक्स क्वेश्चन से कम से कम चार क्वेश्चन पढ़ो, अगर चार है तो कम से कम तीन क्वेश्चन तो पढ़ लो, ठीक। उसके बाद करना क्या है, और रहा दो, अब दो यूनिट्स की पेंडिंग है, आप ये जो है वो कैसे कंप्लीट करोगे, जो दो यूनिट्स है उनको कंप्लीट कैसे करना है, जो उसमें अपनी लैंग्वेज में समझना है। सबसे पहले आपको उसकी समरी याद करनी चाहिए, चैप्टर कैसे हैं, उसका जो है ऑथर कौन है, लिखता कैसे, वो ये सब कुछ अच्छे से याद रखना है, डेट याद रखना है। और उसके बाद जो आप क्वेश्चन पहले उठाओगे, कोई भी टेक्स्ट उठाओगे, कोई भी टेक्सचुअल क्वेश्चन उठाओगे तो अपनी लैंग्वेज में उसको समझो और पॉइंट्स जो है वो फाइंड आउट करो, पॉइंट्स जो है वो निकालो और अपने राह पे जो है वो लिख लो, ठीक। तो क्या होगा, अगर उसमें कोई क्वेश्चन आ भी गया तो क्योंकि टाइम बहुत कम है, दो यूनिट्स पढ़ो अच्छे से, दो यूनिट्स जो है वो उसमें फिफ्टी फिफ्टी कर लो, अगर चार क्वेश्चन है उसमें दो ही पढ़ लो, लेकिन वो दो क्वेश्चन अपनी लैंग्वेज में आपको पढ़ना है। और जब आप एग्ज़ाम दोगे, एग्ज़ाम में करना क्या है, सबसे पहले जो है होता है लॉन्ग आंसर जो है वो सबसे पहले लिखो, वेरी लॉन्ग आंसर क्वेश्चन, उसके बाद शॉर्ट आंसर, लास्ट में आप लिखो वेरी शॉर्ट आंसर, क्योंकि उसमें टाइम जो होता है वो कम होता है। हो सकता है कि फ्रेंड होता है, टीचर होता है, वो आपको उसमें थोड़ा सा आइडिया देता है कि आपको लिखना कैसे होता है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि पहले लॉन्ग आंसर लिखो, टाइम बहुत कम होता है, इसमें थ्री हंड्रेड वर्ड्स कम से कम लिखने पड़ते हैं, दूसरे में वन फिफ्टी तक लिखने पड़ते हैं, और लास्ट में जो वेरी शॉर्ट आंसर है उसमें ट्वेंटी वर्ड्स तक लिखने पड़ते हैं, ठीक। और अगर आपका इंग्लिश है, इंग्लिश में करना है क्या है, इंग्लिश में थोड़ा सा समरी याद करो, उसमें से आपको थीम याद करनी चाहिए। और अगर आप टेक्स्टुअल क्वेश्चंस पढ़ोगे तो पहले आपको हंड्रेड हंड्रेड परसेंट समरी पढ़नी पड़ेगी, ऑथर का नाम कब लिखा और कैसे लिखा, किसकी बायोग्राफी है, क्यों है, क्यों लिखी है। फॉर एग्जाम्पल स्टीव जॉब्स है इसके सेमेस्टर में, दूसरा है एडम जो स्मिथ है दूसरा है, ठीक है ना, जैदी स्मिथ है, ठीक है। उसके बाद कोविड नाइन्टीन है, उसमें आपको समरी पढ़नी पड़ेगी, ऑटोबायोग्राफी पढ़नी पड़ेगी। उससे क्या होगा, उससे आपका जो है वो आराम से निकल जाएगा और आप अपनी लैंग्वेज में याद कर भी सकते हो और वहाँ पर लिख भी सकते हो, भूल नहीं जाओगे। रट्टा नहीं मारना है, जब आप याद करोगे वो भूल भी सकते हैं, लेकिन जब आप अपनी लैंग्वेज में वो लिखोगे तो आपको जो है वो आसानी हो जाएगी, ठीक। तो फोकस यही करना है कि दो चैप्टर्स पे फोकस कीजिए। अगर टाइम कम है तो कम से कम एक दिन में आपको दो यूनिट्स ख़त्म करने पड़ेंगे, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होते, आठ क्वेश्चन होंगे दो यूनिट्स में, ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होंगे। अगर एक क्वेश्चन को आधा घंटा भी लग जाएगा फिर भी वो होते हैं चार घंटे, चार घंटे या पाँच घंटे में आप कम से कम दो यूनिट्स ख़त्म करोगे अगर आपके पास टाइम बहुत कम है, ठीक। ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन की जो है वो नीड चाहिए, रिवीजन की ज़रूरत चाहिए, क्योंकि रिवीजन ज़रूरी है, पढ़ने के बाद भूल जाता है इंसान, इसलिए रिवीजन करना ज़रूरी है, ठीक। ये छोटी सी वीडियो थी, इसको लाइक शेयर ज़रूर करना अगर पसंद आई। दीजिए इजाज़त, अल्लाह।